Samudrik Shastra में आज हम बात करेंगे आंखों के फड़कने के बारे में। Samudrik Shastra के अनुसार दाईं आंख का फड़कना पुरुषों के लिए शुभ माना जाता है, जबकि बाईं आंख का फड़कना महिलाओं के लिए शुभ माना जाता है। यदि पुरुषों की दाईं आंख की ऊपरी पलक और भौं फड़कती है तो माना जाता है कि उनके मन की सारी इच्छाएं पूरी हो जाती हैं और पदोन्नति व धन लाभ होता है। परंतु अगर महिलाओं की दाईं आंख की ऊपरी पलक और भौं फड़के तो ये अच्छी नहीं मानी जाती और कहा जाता है कि काम बिगड़ सकते हैं। वहीं अगर स्त्रियों के बाईं आंख की पलक और भौहें फड़के तो उनके लिए बड़ा शुभ माना जाता है और पुरुषों के लिए स्थिति बिल्कुल उल्टी हो जाती है। पुरुषों की किसी पुराने दुश्मन से लड़ाई हो सकती है या फिर किसी दुश्मनी बढ़ सकती है।